तो चलिए स्टूडेंट, आज आपको एक मोस्ट इंपॉर्टेंट जानकारी देनी है जो कि पेपर लॉक को लेकर है, एग्जाम लॉक को लेकर है कि आपको कितने पेपर लॉक करने हैं, कब से लॉक होना स्टार्ट होंगे, क्योंकि बच्चे जो हैं मैसेज कर रहे हैं और वेबसाइट पे जाके उनको 2 अप्रैल की लास्ट डेट दिखाई दे रही है, तो उनको लग रहा है कि 2 अप्रैल लास्ट डेट है पेपर लॉक करने की, और उनको ये भी लग रहा है कि अभी जो है रजिस्ट्रेशन क्लोज़ नहीं हुए हैं, और जब वो प्रोफाइल में जाके या फिर नालेट की वेबसाइट पे जाके अप्लाई ऑनलाइन वाले पे ऑप्शन पे जाके O LEVEL का फॉर्म भर रहे हैं तो वहाँ पे JULY 2024 का ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो देखिए यहाँ पे जो पब्लिक नोटिस आपको दिखाई दे रही है उसमें देखिए क्या लिखा हुआ है, पहले आपको वो समझना चाहिए उसका मतलब क्या होता है। मैंने आपको ऑलरेडी कल वाली वीडियो में बता दिया था, ये वाली जो वीडियो है इसमें हमने अर्जेंट वीडियो में आपको बता दिया था। वो जो 2 तारीख की डेट शो हो रही है वो किस चीज़ की डेट है, वो आपकी O LEVEL की डेट नहीं है, ठीक है। यहाँ पे देखिए लिखा गया है public notice for DLC May 2024 examination cycle के लिए है। जो मई में एग्ज़ाम देंगे उनके लिए 2 अप्रैल की लास्ट डेट यहाँ पे रखी गई है, ठीक है। यानी कि मार्च वाले जो बच्चे हैं वो अपना 2 अप्रैल तक अपना फॉर्म फिलअप करके और मई में अपना एग्ज़ाम दे सकते हैं। डीएलसी एग्ज़ाम, डीएलसी कौन से एग्ज़ाम होते हैं? डिजिटल लिटरेसी कोर्सेज, जिसके अंदर आपके ACC, BCC, triple C, triple C plus और ईसीसी के कोर्स आते हैं। तो इनकी लास्ट डेट है 2 अप्रैल, ना कि O LEVEL की डेट नहीं है ये, ठीक है। बच्चे मैसेज कर रहे हैं व्हाट्सएप पर 2 अप्रैल लास्ट डेट यहाँ पे शो हो रहा है, तो उनको मैंने बता दिया है व्हाट्सएप पे फ़िलहाल। लेकिन आप लोग जाके फॉर्म अप्लाई ना करें, फॉर्म आपका अप्लाई नहीं होगा। डेट इसकी ओवर हो चुकी है, O LEVEL का आप कोई भी रजिस्ट्रेशन नहीं हो रहा है। 31 मार्च इसकी लास्ट डेट थी। अभी कुछ बच्चों के कमेंट आए कि सर क्या डेट एक्सटेंड होगी, तो फिलहाल अभी कोई डेट एक्सटेंड नहीं होगी। नालेट ने आपको पहले ही बोल दिया था 31 मार्च से पहले आप इसको जो है अपना एडमिशन करा लें या री रजिस्ट्रेशन करा लें, क्योंकि रिजल्ट उन्होंने अपने समय से निकाल दिया है। 18 मार्च को आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो गया है और अब आपका सिर्फ और सिर्फ एग्ज़ाम लॉक का प्रोसेस होगा और एग्ज़ाम की डेट आएगी JULY 2024 एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है। और अभी सिर्फ और सिर्फ आपके ए LEVEL की डेट चल रही है, बी LEVEL की डेट चल रही है और सी LEVEL की डेट चल रही है, वो भी सिर्फ और सिर्फ इंस्टीट्यूट से अगर आप करना चाहते हैं तो ही आप करा सकते हैं, ठीक है। और अब यहाँ पे आप जाएंगे अप्लाई ऑनलाइन वाले पे, तो देखिए एडमिशन नहीं होगा, रजिस्ट्रेशन आपके जो है वो क्लोज़ कर दिए गए हैं, तो आप जाके फॉर्म ना फिल करें, फिल होगा भी नहीं, पेमेंट भी आपकी नहीं होगी, ठीक है। तो एक बार आपको दिखा देते हैं। तो देखिए यहाँ पे से लिंक हटा दिया गया है, JULY 2024 का नाम यहाँ पे देखिए अब नहीं शो हो रहा है, ठीक है। तो और बाकी एग्ज़ाम लॉक कब से होंगे आपके, तो एग्ज़ाम लॉक जो है फर्स्ट वीक या फिर सेकेंड वीक से स्टार्ट हो सकते हैं। वही मान के चलें 7 तारीख से लेके 15 तारीख के बीच में आपके जो है एग्जामिनेशन फॉर्म स्टार्ट नालेट कर सकता है, वो आपको आपकी प्रोफाइल में देखने को मिल जाएगा। अभी आप लॉगिन करेंगे यहाँ पे जाके प्रोफाइल में तो कोई भी डेट अभी मेंशन नहीं नहीं शो हो रही है, ठीक है। तो आ, वेट करें, जब आपका एग्जामिनेशन स्टार्ट होगा तो आप उसको लॉक कर पाएंगे। और कितने पेपर आप लॉक कर सकते हैं एक बार में, तो अगर आप बारहवीं करके O LEVEL का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो एक बार में आप दो मॉड्यूल ही लॉक करिएगा, एम वन और एम टू का, और दो एग्ज़ाम आप बाद में लॉक कर पाएंगे। अगर आप ग्रेजुएशन करके जा रहे हैं तो एक बार में आप चारों पेपर लॉक कर पाएंगे, ठीक है। और एक पेपर की जो फ़ीस होती है वो एक हज़ार फ़ीस होती है। जैसे कि मान लीजिए आपने एम वन का लॉक किया तो साथ में उसका PRACTICAL भी ऑटोमेटिक लॉक हो जाएगा, आपको अलग-अलग लॉक नहीं करना होता है। और दोनों की फ़ीस रखी गई है एक हज़ार रुपये, ठीक है। और अगर एक बार में चारों आप लॉक कर देते हैं M one, M two, M three, M four, तो इनकी फ़ीस हो जाती है चार हज़ार रुपये प्लस सौ रुपये प्रोसेसिंग फ़ीस आपकी देनी पड़ेगी, ठीक है। तो इकतालीस सौ रुपये टोटल आपकी फ़ीस लगती है THEORY प्लस PRACTICAL के साथ। THEORY मतलब आपका वही जो हंड्रेड एम सी क्यूज़ आपको देखने को मिलेंगे और हंड्रेड नंबर का आपका PRACTICAL भी होगा, जिसमें से अस्सी नंबर आपका PRACTICAL का होगा, बीस नंबर आपके वाइवा के होंगे। इस प्रकार से होता है। और दोनों ही में आपका पास होना कंपलसरी है। जो बच्चे फेल हुए हैं जनवरी में, PRACTICAL में मान लीजिए आप फेल हैं, THEORY में पास हैं, तो आपका दोनों में ही आपका जो है फेल माना जाएगा और आपको दोनों फिर से ही देना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे लिखा गया है फेल के केस में अगर आप फेल होते हैं किसी एक में तो दोनों में ही आपका देखिए फेल माना जाएगा। अगर किसी एक में आप एबसेंट हैं तो देखिए एबसेंट वाला केस भी नीचे लिखा हुआ है, अगर किसी में आप एबसेंट हैं तो वहाँ पे जीरो आपको ऑलरेडी मिल जाएगा, तो दोनों में ही आपका फेल फेल माना जाएगा, ठीक है। तो एबसेंट में और किसी एक में फेल फेल आपका दोनों में ही कैटेगरी माना जाएगा, ठीक है। और आपकी जो फ़ीस है वो वन थाउजेंड है। हो सकता है कि इंस्टीट्यूट वाले आपसे बारह सौ रुपये चार्ज करें, हो सकता है कि पंद्रह सौ रुपये चार्ज करें, तो ये उनका मैटर है, आप उनसे बात करें इतनी फ़ीस एक्स्ट्रा क्यों लेते हैं वो, ठीक है, क्योंकि इतनी फ़ीस नहीं होती है, वन थाउजेंड रुपये आपकी जो है फ़ीस होती है एक पेपर की, ठीक है। और एक बार में चारों आप लॉक कर सकते हैं, जब आएगा फॉर्म तो आपको दिखा दिया जाएगा प्रोसीजर करके कैसे लॉक करना है। और ए LEVEL की जो फ़ीस होती है वो थोड़ी सी कम होती है, आपकी सेवन फिफ्टी रुपीज़ होती है मेरे अनुमान से एक मॉड्यूल की, या फिर फाइव हंड्रेड रुपये होगी। जब फॉर्म आएगा तो मैं आपको दिखा दूंगा कितनी फ़ीस है। हज़ार रुपये नहीं होती है, सात सौ पचास या फिर पाँच सौ रुपये आपकी जो है फ़ीस मेरे अनुमान से होती है, ठीक है। और फटाफट से अपने PROJECT SUBMIT करवाएं अगर आपने अभी तक सबमिट नहीं किए हैं और आपका चारों एग्ज़ाम क्लियर है तो आप अपना PROJECT SUBMIT कराएंगे तभी आपका सर्टिफिकेट आएगा। और बाकी मैंने आपको सब इन्फॉर्मेशन दे रखी है चैनल पे, आप लोग जाके देख लीजिएगा। O A B C LEVEL तीनों का कोर्स हमारे पास अवेलेबल है ऑल इंडिया में। सिर्फ हमारे चैनल पे आपको जो है बी LEVEL का कोर्स सबसे पहले स्टार्ट किया गया, ठीक है। तो बी LEVEL का देखिए कम्प्लीटली नोट्स यहाँ पे बना दिए गए हैं, जल्दी आपको चैनल पे इसकी डेमो क्लासेस भी हम प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। ए LEVEL और ये पूरा ए LEVEL का सेट है और ये पूरा आपका O LEVEL का सेट है, तो कम्प्लीटली पूरा पूरा सेट अवेलेबल है, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट है। इसलिए आप ए से S ग्रेड यहाँ पे ला सकते हैं, ठीक है।
तो JULY के बैच पूरे पूरे अवेलेबल हैं, आपको बस 7007659485 मैसेज करना है और अपना कोर्स परचेज़ करके घर बैठे अपनी तैयारी करनी है। ईज़िली आप जो है पाँच हज़ार के अंदर अपना O LEVEL कंप्लीट कर सकते हैं और बारह हज़ार में अपना ए LEVEL घर बैठे कंप्लीट कर सकते हैं। ठीक है, तो यही है लेटेस्ट अपडेट। अभी आपका एग्जाम लॉक जो है स्टार्ट नहीं हुआ है, बाकी सारे काम आपके क्लोज हो गए हैं। अब आपका री रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाएगा, ना ही आपका ओ से ए में ट्रांसफ़र हो पाएगा। सिर्फ और सिर्फ इंस्टीट्यूट वाले काम होंगे, डायरेक्ट वाला कोई काम आपका नहीं होगा। ठीक है, तो जैसे डेट आएगी तो आपको इन्फॉर्म किया जाएगा। तो thank you for watching.